Hello friends, welcome back to the CarDirector channel. आज हम बात करेंगे साउथ कोरियन एसयूवी के बारे में, Kia Seltos. फर्स्ट जनरेशन का फेसलिफ्ट मॉडल आप ये देख रहे हैं, जो मिलता है आपको सिंगल डीजल एंड दो petrol engine option के साथ। टोटल 32 वर्जन्स मिलते हैं आपको Seltos 2024 मॉडल में। शुरू होता है twelve lakh eighty thousand rupees से लेकर twenty four lakh fifteen thousand rupees on road price in Delhi. ये जो आप सामने मॉडल देख रहे हैं ये है top model G T X plus और ये मॉडल मिलता है आपको दो वेरिएंट्स के साथ ही, डीजल ऑटोमेटिक या टर्बो डी सी टी में। प्राइसेस आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर। ऐसे दिखता है टॉप मॉडल का फ्रंट प्रोफाइल लुक। यहाँ पे आपको कई सारे एक्सक्लूसिव फीचर्स मिलते हैं जो आपको अदर मॉडल्स में नहीं मिलते। इधर मिलती है आपको किया की signature tiger nose grille, chrome finish मिलता है आपको चारों तरफ। एंड यहाँ पे आपको 360 डिग्री कैमरा मिलेगा जो है एक्सक्लूसिव फीचर। इधर मिलता है आपको फ्रंट में camera and glossy black finish में मिलती है आपको इसकी फ्रंट ग्रिल। इंजन बोनेट में मिलेगा आपको किया का लोगो। यहाँ पे मिलता है आपको डायमंड रनिंग पैटर्न डिज़ाइन पहले की तरह, जो मिलता है आपको चारों तरफ क्रोम फिनिश में, जो कनेक्ट करता है इसके हेडलैम्प तक। यहाँ पे मिलते हैं आपको क्राउन ज्वेल एलईडी हेडलैम्प्स, तीन हेडलैम्प्स मिलेंगे, दो मिलते हैं आपको लो बीम के साथ, एक मिलेगा आपको हाई बीम के साथ। उसके नीचे मिलता है आपको स्टार मैप एलईडी डीआरएल्स का फीचर यहाँ पे, और इधर मिलता है आपको star map LED sweeping light guide का फीचर। ऑटोमेटिक हेडलैम्प मिलते हैं आपको ये। एंड ठीक इसके नीचे मिलेंगे आपको सिक्वेंशियल एलईडी टर्न इंडिकेटर, और यहाँ पे मिलते हैं आपको आइस क्यूब फॉग लैम्प्स, ये भी आपको एलईडी में मिलते हैं। हाउसिंग मिलती है आपको पियानो ब्लैक फिनिश में, और साथ में मिलेगा आपको बॉडी कलर्ड इंसर्ट। यहाँ पे मिलता है आपको tow hook for the front section. Front bumper में आपको चार फ्रंट पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं, जिनका डिस्प्ले आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम पे देखने को मिल जाता है। ये इसका तीसरा सेंसर, और यहाँ पे मिलेगा आपको चौथा सेंसर। ऐसी दिखती है इसकी फ्रंट में स्किड प्लेट, जो मिलती है आपको सिल्वर फिनिश के साथ। एडास लेवल टू के फीचर्स मिलते हैं आपको इधर। कॉइल स्प्रिंग के साथ मिलता है आपको सस्पेंशन सेटअप। आगे मिलेगा आपको मैकफिर्सन स्ट्रट के साथ, पीछे मिलेगा आपको कपल टॉर्शन बीम एक्सल के साथ। अंडर इंजन कवर का भी फीचर मिल जाता है आपको इधर। इतने साइज का मिलता है आपको इंजन बोनेट, और यहाँ पे मिलता है आपको रेन सेंसिंग फ्रंट वाइपर्स का feature and ADAS level two के फीचर्स मिलेंगे आपको। यहाँ पे मिलेगा आपको फ्रंट में कैमरा एडास लेवल टू फीचर्स की वजह से आप देख सकते हैं। यहाँ पे प्लेसमेंट मिलती है आपको इधर, और रेन सेंसिंग वाइपर्स का यहाँ पे सेंसर लगा है। पैनोरामिक सनरूफ मिलता है आपको फेसलिफ्ट मॉडल में, जो पहले नहीं मिलता था। ऐसा दिखता है इसका रूफ। ए पिलर की बात करें तो मिलेगा आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में, एंड बॉडी ग्लाइड में मिलते हैं आपको इसके O R V M with L E D turn indicator, और उसके नीचे मिलता है आपको कैमरा जो है एक्सक्लूसिव फीचर, जो मिलता है आपको दोनों ओ आर वी एम्स पे। पडल लैम्प्स का फीचर नहीं मिलता आपको इधर। और यहाँ पे मिलती है आपको Seltos की ब्रांडिंग। ऐसी आपको left hand side O R V M पे कैमरा मिल जाता है और Seltos की ब्रांडिंग। इधर मिलते हैं आपको crystal cut alloy wheels 18 inch में, काफ़ी शानदार लगते हैं व्हील्स, जो मिलते हैं आपको Dualtone फिनिश के साथ। ऑल फोर डिस्क ब्रेक्स का फीचर मिलता है आपको हर एक मॉडल में, चाहे आप रियर की बात करें या फ्रंट की। बेस मॉडल से लेकर टॉप मॉडल तक आपको ऑल फोर डिस्क ब्रेक्स का ही फीचर मिलता है Kia Seltos में। ऐसे देखते हैं इसके व्हील्स। टायर प्रोफाइल मिलेगा आपको two fifteen by fifty five R eighteen का। व्हील आर्च क्लैडिंग भी मिल जाती है आपको ब्लैक फिनिश में।
और ये एसेसरी का पार्ट जो आप क्रोम इंसर्ट देख रहे हैं, ऐसे ही आपको यहाँ पे क्रोम इंसर्ट मिलेगा जो है एसेसरी का part. Side door body cladding का भी फीचर है, बॉडी क्लैड इंसर्ट के साथ, and side under body cladding का भी जो मिलती है आपको मैट ब्लैक फिनिश में। Chrome outside door handle, request sensor का फीचर मिलता है आपको सिर्फ ड्राइवर साइड डोर पे ही। ये एसेसरी का part. Window chrome belt line का फीचर मिलेगा आपको इधर जो कनेक्ट करता है इसके सी पिलर तक, आप देख सकते हैं। रेन वाइजर की एसेसरी लगी है इधर क्रोम इंसर्ट के साथ। बी पिलर मिलता है आपको मैट ब्लैक फिनिश में एंड ग्लॉसी ब्लैक फिनिश के साथ मिलते हैं आपको इसके फ्लोटिंग टाइप रूफ रेल जो फंक्शनल नहीं है। पीछे मिलता है आपको इसके body colour shark fin antenna और ऐसी मिलती है आपको इसकी rear profile look Kia Seltos के टॉप मॉडल की। यहाँ पे मिलता है आपको एक्सक्लूसिव फीचर डीसीटी मॉडल के साथ। डुअल एग्जॉस्ट मिलेंगे आपको जो आपको डीजल ऑटोमेटिक के साथ नहीं मिलते। काफ़ी शानदार रेयर प्रोफाइल मिलती है आपको, स्पोर्टी लुक मिलती है आपको Kia Seltos के रियर सेक्शन में। एलईडी टेल लैम्प्स का फीचर मिलेगा आपको इधर जो है कनेक्टेड। और यहाँ पे भी आपको GT line exclusive body kit मिलती है रियर सेक्शन में, like front section. Emergency stop signal का फीचर मिलेगा। ये क्रोम इंसर्ट आप जो देख रहे हैं ये एसेसरी का पार्ट है। ऐसे देखते हैं इसके एलईडी टेल लैम्प्स, ये मिलते हैं आपको कनेक्टेड। काफ़ी शानदार लगते हैं ऑन होने के बाद। बीच में मिलता है आपको किया का बड़ा सा लोगो इस जगह, और ठीक इसके नीचे मिलेगा आपको इसका रिवर्स पार्किंग कैमरा। टोटल चार कैमरास मिलते हैं आपको इस वेरिएंट में। और जो आप ये क्रोम इंसर्ट देख रहे हैं ये है एसेसरी का पार्ट, अदरवाइज आपको नहीं मिलता। रियर में मिलेगा आपको वाइपर विद वॉशर का फीचर, रियर डिफॉगर। यहाँ पे मिलता है आपको किया कनेक्ट का डिकल, एलईडी में आई माउंट स्टॉप लैम्प और स्पॉइलर भी मिल जाता है आपको, जो मिलता है आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में, जो बना रहा है इसकी लुक को स्पोर्टी। Seltos की ब्रांडिंग मिलती है आपको लेफ्ट हैंड साइड पे। और जितना भी आप क्रोम फिनिश का काम देख रही हैं एसेसरी का पार्ट है, अदरवाइज आपको नहीं मिलता। यहाँ पे मिलती है आपको GT Line की बैजिंग। ऐसे देखते हैं इसके रिफ्लेक्टर और reverse parking light. Dual exhaust मिलते हैं आपको डीसीटी मॉडल्स के साथ ही, डीजल ऑटोमेटिक के साथ अवेलेबल नहीं है। काफ़ी शानदार लगती है रेयर प्रोफाइल। स्किड प्लेट भी आपको बड़े साइज़ की मिलती है, जो मिलेगी आपको ग्लॉसी ग्रे फिनिश में। यहाँ मिलता है आपको फ्रंट इंजन या फ्रंट व्हील ड्राइव लेआउट। अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है आपको Kia Seltos गाड़ी में। एंड रेयर सेक्शन का टो हुक मिलता है आपको इस जगह प्लेस्ड। एंड रेयर बम्पर पे भी आपको चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, लाइक फ्रंट बम्पर, जिसका डिस्प्ले आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम पे देखने को मिल जाता है। शानदार रेयर प्रोफाइल मिलता है आपको। ऐसा दिखता है इसका रेयर बम्पर लुक। आइए इसका बूट खोल के देखते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन मिलेगा आपको इधर, और इधर मिलेगा आपको 433 लीटर्स का बूट स्पेस। ये है मैटिंग की एसेसरी, काफ़ी शानदार लग रही है, बहुत ही नीट एंड क्लीन एसेसरी है ये। लोडिंग लेब आप देख सकते हैं काफ़ी स्ट्रेट मिलती है आपको। और इसके नीचे मिलेगा आपको इसका स्पेयर टायर, जो मिलेगा आपको ब्लैक स्टील व्हील में with tool kit. Alloy wheel नहीं मिलता, ऐसी कुछ क्वालिटी मिलती है आपको इधर। और इस वेरिएंट में मिल जाता है आपको बोस प्रीमियम साउंड सिस्टम, जो आता है आठ स्पीकर्स के साथ। यहाँ पे आपको लगेज हुक का फीचर नहीं मिलता, इधर आपको लगेज लैम्प का फीचर मिल जाएगा। नीचे मिलती है आपको स्टोरेज स्पेस। यहाँ पे आपको पावर आउटलेट का फीचर नहीं मिलता बूट में, जो देना चाहिए था इस प्राइस पॉइंट पे। रियर में आपको पार्सल ट्रे भी मिल जाती है बड़े साइज़ की। इधर मिल जाता है आपको सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट फोल्ड का फंक्शन। इस तरीके से आप कर पाएंगे और ज़्यादा बूट स्पेस पाने के लिए Kia Seltos में काफ़ी शानदार बूट स्पेस मिल जाता है आपको फोल्ड डाउन करने के बाद।
इमरजेंसी एग्जिट का भी फीचर मिल जाता है आपको टेल गेट पे। और यहाँ पे मिलता है आपको ग्रैब हैंडल इस बूट को बंद करने के लिए। आइए इसको बंद कर देते हैं। आइए इसका रियर पैसेंजर डोर खोल के देखते हैं। यहाँ पे मिलती है आपको ब्लैक कलर की door padding with glossy black insert and white insert के साथ। रियर में आपको सनशेड कर्टेन का फीचर मिल जाता है दोनों रियर डोर्स पे। और यहाँ पे मिलता है आपको ग्लॉसी ब्लैक इंसर्ट इस डोर पैडिंग पे, जो लग रहा है काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम। और इधर मिलता है आपको सिल्वर फिनिश में inside door handle, lock unlock button, इधर भी आपको सिल्वर इंसर्ट मिलेगा। चारों पावर विंडोज मिलती है आपको auto up and auto down feature के साथ इस वाले मॉडल में, जो आता है एंटी पिंच के साथ। यहाँ पे बोस का स्पीकर, इधर मिलती है आपको storage space, door mounted armrest, white leather insert मिलेगा। यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक, इधर भी सॉफ्ट टच मटेरियल मिलता है, लेकिन यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक मिलेगा इसके ऊपर। चाइल्ड सेफ्टी लॉक दोनों रेयर डोर्स पे। एंड बिग साइज की डोर पॉकेट मिल जाती है आपको Kia Seltos में, आप देख सकते हैं। यहाँ पे इसका प्लेट भी मिल जाती है Seltos की ब्रांडिंग के साथ। ऐसा दिखता है इसका इंटीरियर। Dualtone में मिलती है आपको interior theme, black leatherite seats मिलेंगी आपको व्हाइट इंसर्ट के साथ, ट्यूबलर पैटर्न मिलता है। एंड सेकंड रो की सीट्स को आप रिक्लाइन भी कर सकते हैं। दो लेवल्स मिलते हैं आपको इधर। एंड सेकंड रो पे आपको आइसोफिक्स साइड से माउंट्स भी मिल जाते हैं। ट्यूबलर पैटर्न डिज़ाइन मिलेगा आपको इधर। रियर में आपको आर्मरेस्ट भी मिल जाता है, दो कप होल्डर मिलते हैं, तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं आपको सेकंड रो की सीट्स पे। ब्लैक लेदराइट सीट्स मिलती हैं आपको व्हाइट इंसर्ट के साथ, ट्यूबलर पैटर्न मिलता है आपको इधर। लेग स्पेस की बात करें तो आप देख सकते हैं minimum leg space, driver seat बिल्कुल पीछे है, छब्बीस सौ दस एम एम का व्हील बेस मिलता है, ये है इसका मैक्सिमम लेग स्पेस। इतना कुछ हम्प मिलता है आपको मिडल सेक्शन में। And G T X plus model के साथ आपको रूफ लाइनिंग ब्लैक कलर की मिलेगी। यहाँ पे मिलता है आपको बिग साइज पैनोरामिक सनरूफ। आइए गाड़ी के अंदर चलते हैं। बैक पॉकेट का फीचर मिल जाता है आपको दोनों फ्रंट सीट्स के पीछे, आप देख सकते हैं। एंड ठीक इसके ऊपर मिलेगा आपको हार्ड प्लास्टिक। यहाँ पे मिलते हैं आपको दो रियर एसी वेंट्स छोटे साइज़ के। नॉब मिलता है आपको सिल्वर फिनिश में, ऐसे आप इसको बंद कर सकते हैं। यहाँ पे मिलता है आपको स्मार्ट प्योर एयर प्योरीफायर, इधर मिलेगा आपको डिस्प्ले, इधर मिलते हैं आपको दो टाइप सी के पोर्ट, साथ में है स्पेस स्मार्टफोन को रखने के लिए। और आपको फ्रंट रो में भी एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं, like second row, shoulder height adjustable front seat belts, six airbags मिलते हैं आपको यहाँ पे स्टैंडर्ड, फोल्डेबल ग्रैब हैंडल, यहाँ पे मिलेगा आपको कोट हुक का फीचर, साथ में है रीडिंग लाइट एलईडी में। ड्राइवर साइड नहीं मिलता, एक मिलता है आपको को ड्राइवर साइड और एक मिलेगा आपको इधर लेफ्ट हैंड साइड पे विद रीडिंग लाइट एलईडी में। और इतने साइज़ का मिलता है आपको यहाँ पे क्वार्टर ग्लास, और यहाँ से भी आप एक्सेस कर सकते हैं बूट को। Back side panoramic sunroof, roof lining मिलती है आपको ब्लैक कलर में, ये है एक्सक्लूसिव जी टी एक्स प्लस का फीचर। ऐसा दिखता है इसका front dashboard look, all black interior theme मिलती है आपको। आप देख सकते हैं काफ़ी शानदार इंटीरियर मिलता है आपको Kia Seltos के इस फेसलिफ्ट मॉडल में। अगर आप Tech Line लेंगे तो उधर आपको इंटीरियर थीम डिफरेंट मिलेगी, रिव्यूज़ आपको मिल जाएंगे ऊपर आई बटन से अंडर किया रिव्यूज़। और एक गाड़ी को ऑन करने के बाद के लुक, एम्बियंट लाइटिंग का भी फीचर अवेलेबल है जो मिलता है आपको डैशबोर्ड पे एंड फ्रंट मैप पॉकेट्स पे। काफ़ी शानदार इंटीरियर मिलता है आपको Kia Seltos के फेसलिफ्ट मॉडल में। इधर आपको पैनोरामिक सनरूफ भी मिल जाता है जो पहले नहीं मिलता था। एंड पहले की तरह आपको यहाँ पे एलईडी साउंड मोड लाइट का भी फीचर मिल जाता है।
आई गाड़ी के बाहर चलते हैं। ऐसा मिलेगा आपको इसका साइड प्रोफाइल, लेंथ मिलेगी आपको 4365 mm की, विड्थ है 1800, हाइट है 1645 एंड व्हील बेस मिलता है आपको 2610 mm का। ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है आपको 190 mm, टर्निंग रेडियस है 5.3 मीटर्स एंड कर्व वेट डिपेंड करेगा वेरिएंट टू वेरिएंट पे। क्रेटा से कंपेयर करें तो आपको लेंथ 35 mm ज़्यादा मिलेगी, विड्थ एंड हाइट भी आपको 10 mm ज़्यादा मिलती है Kia Seltos में। व्हील बेस मिलेगा आपको same as compare to Hyundai Creta facelift. Safety की बात करें तो कई सारे स्टैंडर्ड फीचर्स मिलते हैं आपको Kia Seltos में। यहाँ पे मिलेंगे आपको total six airbags, ABS with EBD, brake assist system, hill start assist control, electronic stability control, vehicle stability management, ADAS level 2 with 17 features, tyre pressure monitoring system, all four disc brakes, front and rear parking sensors, 360 degree surround view camera, blind view monitor and cluster, rear view camera with guidelines, drive rear view monitor, drive and traction modes, Kia Connect car features, smart key remote engine start, automatic headlamps, rain sensing front wipers, auto dimming IRVM with telematics buttons, emergency stop signal, immobilizer, speed sensing auto door lock, impact sensing auto door unlock, high speed alert system, front seat belts with pre-tensioner, front and rear 3-point seat belts with reminder, rear door side safety lock, central locking with smart entry system, door ajar, engine bonnet, sunroof, tailgate, low fuel level, light reminder and key left reminder warning indicator जैसे सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं आपको Kia Seltos के GTX plus model के साथ। तो कई सारे सेफ्टी फीचर्स इधर अवेलेबल हैं। और एलईडी टेल लैम्प्स की बात करें तो ऑन होने के बाद कुछ ऐसी लगती है rear profile look. Connected tail lamps का फीचर मिलता है आपको इधर। लाइसेंस प्लेट के लाइट्स मिलेंगे आपको हेलोजन बल्ब के साथ। और इस वाली जनरेशन मॉडल को मिली है ग्लोबल एनकैप में थ्री स्टार की रेटिंग, पॉइंट्स मिले हैं इसको 8.03 के आउट ऑफ 17। चाइना में मिली इसको टू स्टार की रेटिंग, पॉइंट्स मिले हैं इसको 15 के आउट ऑफ 49। कैबिन इंटेग्रिटी का रिजल्ट आया अनस्टेबल, तो सेफ्टी में थोड़ी लो है गाड़ी। इंडियन Seltos का कोड नेम है एस पी टू आई, जो चाइना में सेल होती है उसका कोड नेम है S P to C and जो ग्लोबली सेल होती है उसका कोड नेम है एस पी टू। और इसकी असेंबली होती है सात जगह all over the world, Jizzakh Uzbekistan, Chu Lai Vietnam, Quito Ecuador, Kaliningrad Russia, Yancheng China, Gwangju South Korea and Anantapur Andhra Pradesh India में। हंग सो चॉय ने इसको डिज़ाइन किया है। और ऐसे देखते हैं इसके स्टार में एलईडी डीआरएल्स ऑन होने के बाद सिक्वेंशियल टर्न इंडिकेटर, ये भी आपको एलईडी में मिलेंगे। किया कनेक्ट एप्लीकेशन से आप कई सारे फीचर्स को पा सकते हैं। उधर आपको सब्सक्रिप्शन मिलती है तीन साल तक की फ्री। एंड वारंटी की बात करें तो यहाँ पे मिलती है आपको थ्री इयर्स या अनलिमिटेड किलोमीटर्स की वारंटी, जिधर आपको थ्री इयर्स की रोड साइड असिस्टेंस भी मिलती है, जिसको आप एक्सटेंड भी करा सकते हैं अप टू फाइव ईयर्स। और ऐसे मिलते हैं आपको इसके crown jewel LED headlamps on होने के बाद with LED sweeping light bar and ice cube LED front fog lamps. ऐसी मिलेगी आपको इसकी complete front profile look. Other models के रिव्यूज़ आपको मिल जाएंगे ऊपर आई बटन से, अंडर किया रिव्यूज़ आप देख सकते हैं हर एक मॉडल का रिव्यू। ये एलईडी स्वीपिंग लाइट बार का feature, turn indicator, headlamp unit, DRLs, और नीचे मिलते हैं आपको इसके आइस क्यूब फॉग लैम्प्स, ये लो बीम प्रोफाइल और ये high beam profile Kia Seltos के हेडलैम्प यूनिट की। एंड ग्लोबल मार्केट्स में इसका ऑल व्हील ड्राइव मॉडल भी आता है जो इंडिया में अवेलेबल नहीं है। उधर आपको सेफ्टी रेटिंग्स भी बेहतर मिलती है as compare to S P two I model. And Seltos बनते हैं Hyundai-Kia के K2 platform पे। इस प्लेटफॉर्म पे कई सारी गाड़ियां बनती है Hyundai एंड Kia की, जो सेल होती है इंडिया में एंड इंटरनेशनल मार्केट्स में। कई सारे कलर ऑप्शंस मिल जाते हैं आपको मोनोटोन एंड Dualtone के साथ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं। शानदार फ्रंट प्रोफाइल लुक। इधर मिलती है आपको दो रिमोट कीज चार बटन्स के साथ। ऐसी दिखती है इसकी की। ऑटो फोल्डेबल ओ आर का फीचर अवेलेबल है इधर। नीचे मिलता है आपको स्मार्ट की रिमोट इंजन स्टार्ट, उसके नीचे है बूट खोलने के लिए बटन। क्रोम फिनिश मिलता है आपको। पीछे मिलेगा आपको किया का लोगो। रिक्वेस्ट सेंसर का फीचर मिलता है आपको सिर्फ ड्राइवर साइड डोर पे ही। ऐसे दिखता है इसका driver side door. Black colour की डोर पैडिंग मिलती है आपको glossy black insert and white insert के साथ। यहाँ पे मिलता है आपको सिल्वर फिनिश में inside door handle, lock and lock button. इधर भी आपको सिल्वर इंसर्ट मिल जाएगा और इधर है ग्लॉसी ब्लैक इंसर्ट। ऐसा कुछ डिज़ाइन मिलता है आपको डोर पैडिंग पे। यहाँ पे मिलता है आपको इसका ट्वीटर। नीचे मिलेगी आपको स्पीकर की प्लेसमेंट। बोस की ब्रांडिंग मिलती है आपको इधर। ऑल फोर पावर विंडोज मिलती है आपको auto up and auto down function के साथ। यहाँ पे आपको एंटी पिंच का भी फीचर मिल जाता है। ये रेयर पावर विंडोज को लॉक करने के लिए बटन मिलता है आपको इधर इस जगह। आगे मिलता है आपको इसके मैनुअल सेंटर लॉकिंग का button. Electrically adjust and track कर पाएंगे आप ओ आर वी एम्स को। इधर से आप सेंटर लॉक कर पाएंगे। स्विचेस के पीछे मिल जाता है आपको स्टोरेज स्पेस। यहाँ पे है वाइट लेदर इंसर्ट स्टिचिंग के साथ डोर माउंटेड आर्मरेस्ट पे। यहाँ पे भी आपको सॉफ्ट टच मटेरियल मिलता है, लेकिन आपको यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक मिलेगा। इधर मिलेगा आपको सॉफ्ट टच मटेरियल। फ्रंट में पॉकेट मिलती है आपको वन लीटर बॉटल होल्डर के साथ। बड़े साइज़ की दो पॉकेट मिलेगी। एंड फ्रंट टू डोर्स की इसका प्लेट्स भी आपको बड़े साइज़ की मिलती है मेटल में। ऐसे दिखता है इसका interior. All black interior theme मिलती है आपको इधर। सिल्वर इंसर्ट का भी काम देखने को मिल जाता है GT Line मॉडल्स में। फ्लैट बॉटम डिजाइन के साथ मिलता है आपको motor driven electric power steering wheel. यहाँ पे भी आपको सिल्वर इंसर्ट मिल जाएगा चारों तरफ। एसी नॉब पे भी आपको सिल्वर इंसर्ट ही मिलेगा। साथ में मिलता है आपको सॉफ्ट टच मटेरियल। यहाँ पे engine start stop button, traction control on and off button, साथ में है आइडल स्टार्ट स्टॉप बटन और ये हेडलैम्प लेवलर इस साइड मिलता है आपको। यहाँ पे है फ्यूज़ बॉक्स एंड ठीक इसके नीचे मिलता है आपको इंजन बोनेट खोलने के लिए लीवर। स्पोर्टी एलॉय पेडल्स मिलते हैं आपको जी टी एक्स प्लस में। डेड पेडल भी अवेलेबल है। और यहाँ पे मिलेगा आपको फ्यूल के लिए लीवर। टायर प्रेशर इन्फॉर्मेशन मिलता है आपको ड्राइवर साइड पे। पावर ड्राइवर सीट मिलेंगी आपको एट वे। यहाँ पे मिलते हैं आपको दो लीवर्स, इधर से आप एडजस्ट कर सकते हैं एट वे में। Black leather seat upholstery white insert के साथ ट्यूबलर पैटर्न डिज़ाइन मिलता है आपको। फ्रंट टू सीट्स मिलती हैं आपको वेंटिलेटेड, काफ़ी बढ़िया फीचर है ये। GT Line की बाजिंग मिलती है आपको फ्रंट टू सीट्स पे, आप देख सकते हैं यहाँ पे और उधर। ब्लैक कलर की रूफ लाइनिंग मिलेगी आपको, जो है एक्सक्लूसिव जी टी एक्स प्लस का फीचर। आगे और पीछे आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं। ये इसका कैबिन लुक। सेकेंड रो की सीट्स को भी आप रिक्लाइन कर सकते हैं टू वे में।
आइए गाड़ी के अंदर चलते हैं। यहाँ पे आपको वेलकम साउंड का भी फीचर मिल जाता है। ऐसा देखते हैं इसका cabin look. Leather wrap steering wheel मिलता है आपको। आइए गाड़ी को ऑन कर लेते हैं। और ये गाड़ी को ऑन करने के बाद के लुक शानदार इंटीरियर मिलता है आपको G T X plus model में। इसका G T X plus S model भी आता है, रिव्यू आपको मिल जाएगा। व्हाइट कलर की इल्यूमिनेशन लाइट मिलती है आपको, आप देख सकते हैं। इधर मिलता है आपको फुल डिजिटल क्लस्टर 10.25 इंच में। टच स्क्रीन यूनिट भी आपको 10.25 इंच की ही मिलती है। लेफ्ट हैंड साइड पे मिलेगा आपको इसका स्पीडोमीटर, राइट हैंड साइड पे है इसका आरपीएम मीटर। यहाँ पे मिलता है आपको seat belt reminder, instant kilometre per litre की इन्फॉर्मेशन। ये टोटल नंबर ऑफ किलोमीटर्स मिलता है आपको राइट हैंड साइड पे। यहाँ पे है outside temperature display left hand side पे। इधर है डिस्टेंस टू एम्प्टी एंड इसके ऊपर मिलता है आपको फ्यूल गॉज। यहाँ पे है टेम्परेचर गॉज और ये कई सारी इन्फॉर्मेशन ऊपर। एम आई डी को एक्सेस करने के लिए मिलता है आपको यहाँ पे बटन, इधर से आप एक्सेस कर पाएंगे। ये टायर प्रेशर इन्फॉर्मेशन। एडास में आपको कई सारे फीचर्स मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको एडास की इन्फॉर्मेशन मिलेगी, सेटिंग्स भी कर पाएंगे आप एडास की। अगला मिलता है आपको drive information, sense refuelling, total information, auto stop and time, digital speed. तो ये सब फीचर्स मिलते हैं आपको इधर। नेक्स्ट कॉलम मिलता है आपको टर्न बाय टर्न नेविगेशन का और उससे अगला मिलेगा आपको tyre pressure information high line के लिए। एंड एडास में आपको 17 फीचर्स मिलते हैं। Features like forward collision warning, lane departure warning, lane keep assist, lane following assist, smart cruise control with stop and go, leading vehicle departure alert, high beam assist. कई सारे फीचर्स मिल जाते हैं आपको एडास में। इधर से आप ट्रैक्शन कंट्रोल को अनेबल या डिसेबल कर पाएंगे, नोटिफाई करता है आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे। आइडल स्टार्ट स्टॉप का फंक्शन मिलता है आपको इधर, इधर से भी आप ऑन या ऑफ कर सकते हैं आइडल स्टार्ट स्टॉप को। और यहाँ पे आपको 10.25 इंच का ही टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है, जो आपको Hyundai and Kia की कई सारी गाड़ियों में देखने को मिल जाता है। कई सारे फीचर्स मिलते हैं आपको इधर। इनबिल्ट नेविगेशन का फीचर मिलेगा, सपोर्ट करता है Android Auto, Apple CarPlay, USB, Bluetooth, Kia Connect application, Amazon Alexa को भी सपोर्ट करता है ये। वैले मोड, क्वाइट मोड का भी फीचर मिल जाता है आपको इधर। सेटिंग्स में आपको कई सारी सेटिंग्स मिल जाएगी इस गाड़ी के बारे में, आप सेट कर सकते हैं। ये व्हीकल की सेटिंग, इधर आपको कई सारे ऑप्शन मिलते हैं। इधर से आप क्लस्टर की थीम को भी चेंज कर पाएंगे। इधर मिलेगा आपको तीन थीम का ऑप्शन। ब्राइटनेस को भी आप बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। Classic A, classic B and classic C. Colour change देखने को मिल जाते हैं आपको हर एक थीम के साथ, जो आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे आपको traction mode and drive modes का भी फीचर मिल जाता है। ये क्लाइमेट की सेटिंग, लाइट की सेटिंग, डोर की सेटिंग एंड कन्वीनियंस, आप सारी सेटिंग को रीसेट भी कर पाएंगे। एंड डिस्प्ले पे जाके आप ब्राइटनेस को घटा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं एंड ब्लू लाइट फिल्टर को भी आप ऑन कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं। इधर आपको क्वाइट मोड मिलता है एंड वैले मोड भी मिलेगा। काफ़ी बढ़िया टच रिस्पॉन्स मिलता है आपको इस टच स्क्रीन यूनिट से। साउंड मोड लैम्प का भी फीचर मिलता है आपको इधर। इधर से आप कलर चेंज कर सकते हैं, कई सारे colour option and colour theme मिल जाती है आपको। इधर से आप कोई भी कलर को सिलेक्ट कर सकते हैं। ये सुपर रेड, इस तरीके से सुपर रेड दिखेगा ये। एंड कलर थीम में जाके आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, आप कोई भी थीम सिलेक्ट कर सकते हैं।
यहाँ पे आपको 360 डिग्री कैमरा का फीचर मिलता है एक्सक्लूसिव, जो आपको अदर मॉडल्स में नहीं मिलेगा। ऐसा दिखता है इसका रिवर्स पार्किंग कैमरा की क्वालिटी। बर्ड आई व्यू का भी फीचर मिल जाता है आपको इधर। यहाँ पे आपको सेंसर्स का डिस्प्ले मिलता है आगे और पीछे के लिए। इधर से आप मोड्स को सिलेक्ट कर सकते हैं। ऐसी कुछ क्वालिटी मिलती है आपको। ब्लाइंड व्यू मॉनिटर का फीचर मिलता है आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे। ये फीचर मिलेगा आपको एक्सक्लूसिव इसी मॉडल के साथ ही, अदर मॉडल्स में अवेलेबल नहीं है। एंड डी आर वी एम के बटन की बात करें तो मिलेगा आपको इधर। इधर से भी आप डायरेक्टली एक्सेस कर पाएंगे 360 डिग्री सराउंड व्यू कैमरा को। एंड फ्रंट टू सीट्स मिलती है आपको वेंटिलेटेड, थ्री लेवल्स मिलते हैं आपको फ्रंट टू सीट्स के लिए। यहाँ पे मिलेंगे आपको बटन, इधर से आप ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे मिलता है आपको ट्यूबुलर पैटर्न डिज़ाइन के साथ black leather right seats, white insert के साथ। दिल्ली की गर्मियों के लिए एक बहुत ही ज़्यादा आवश्यक फीचर है ये। इधर से आप लेवल्स को घटा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। पार्किंग सेंसर्स को भी आप अनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। ड्राइव मोड्स मिलते हैं, ट्रैक्शन मोड्स मिलेंगे, traction mode, snow mode, mud mode and sand mode. Drive mode में मिलते हैं आपको तीन, इको, नॉर्मल एंड स्पोर्ट। आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। सब में आपको परफॉर्मेंस अलग मिलती है। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिलेगा डुअल जोन में, ये जो पहले नहीं मिलता था। Hyundai Creta में भी आपको dual zone automatic climate control मिल जाता है। ये इसकी ब्लोअर स्पीड, मिनिमम टेम्परेचर मिलता है आपको 17 डिग्री का। सिंक्रोनाइज भी कर सकते हैं आप। कई सारे मोड्स मिल जाते हैं आपको। टोटल छः एसी वेंट्स मिलते हैं। स्मार्ट प्योर एयर प्योरीफायर का भी फीचर मिलता है आपको Kia Seltos के इस मॉडल में। एंड ठीक इसके नीचे मिलेंगे आपको फिजिकल बटन्स इंफोटेनमेंट के लिए। इधर से भी आप डायरेक्टली एक्सेस कर पाएंगे। ये मैप का बटन, उसके साथ में है फेवरेट और कई सारे फीचर्स मिल जाते हैं आपको। नॉब्स भी मिलते हैं आपको दो। ऐसे दिखता है इसका कैबिन लुक। यहाँ पे मिलता है आपको पैनोरामिक सनरूफ, वन टच से ये ओपन अप हो जाता है। ये आता है एंटी पिंच के साथ। इतना कुछ साइज मिलेगा। विंड डिफ्लेक्टर मिलता है आपको बड़े साइज का एंड वन टच से ये आप इस ग्लास को बंद कर सकते हैं एंड सन ब्लाइंड्स को भी। काफ़ी बड़े साइज़ का पैनोरामिक सनरूफ मिल जाता है। ये पहले आपको नहीं मिलता था Kia Seltos में। और यहाँ पे मिलता है आपको ऑटो अप एंड ऑटो डाउन का फीचर एंटी पिंच के साथ। ये फीचर मिलेगा आपको चारों पावर विंडोज़ पे। इधर से आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं ओ आर वी एम्स को एंड रिट्रैक्ट कर सकते हैं। एंड दोनों ओ आर वी एम्स पे आपको फॉरवर्ड कोलिजन अवॉइडिंग असिस्ट का फीचर मिलता है, जो है डैश का फीचर। आइए गाड़ी को बंद कर देते हैं। गाड़ी को बंद करने के बाद कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलती है आपको। और ये है इसकी door ajar warning, exact door warning मिलती है आपको, इंक्लूडिंग सनरूफ, साउंड भी सुनाई देती है। एंड फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पे मिलती है आपको 50 लीटर्स की। एक बारी में आप 50 लीटर्स का डीजल या पेट्रोल भरवा सकते हैं Kia Seltos में पहले की तरह। आइए इसको बंद कर देते हैं। यहाँ से खोल सकते हैं आप इंजन बोनेट को। इधर मिलती है आपको damping for better insulation. Under engine cover का भी फीचर मिल जाता है आपको Kia Seltos गाड़ी में। और इस वेरिएंट के साथ मिलेंगे आपको दो इंजन ऑप्शन, जो है 1.5 लीटर diesel engine जो प्रोड्यूस करता है 114 bhp की पावर 250 एनएम टॉर्क के साथ। उधर कंपनी माइलेज क्लेम करती है 19.1 की for the automatic and 20.7 for the manual and IMT। आता है six speed manual, six speed IMT या six speed manual gear box के साथ। एंड दूसरा इंजन मिलता है आपको यहाँ पे 1.5 लीटर का टर्बो जीडीआई petrol engine, ये प्रोड्यूस करता है 158 bhp की पावर 253 एनएम टॉर्क के साथ। और कंपनी माइलेज क्लेम करती है 17.9 की for the DCT and 17.7 for the IMT।
लेकिन इस वेरिएंट में आपको डीसीटी एंड ऑटोमेटिक का ही ऑप्शन मिलता है। तो कैसी लगी आपको Kia Seltos GTX plus, comments में बताइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.